मुवी की सुरुवात में हम एक सिटी को देखते हैं, जहांपर सभी अपने काम में बिजी होते हैं, वहीं हम एक बूढे कपल को देखते हैं, जो मिट्टी के खिलोने बना रहे होते हैं, वो मिट्टी से खुबसूरत से सेफ और एक प्यारी सी लड़की को बनाते हैं, जिनका अंजान क्रियेचर में को उठा कर वहां से ले जाता है इधर माश्टर अपनी पत्नी की मौत हो जाने से पूरी तरह से तूट जाते हैं और वो खिलोना बनाना बंद कर देते हैं अगले सीन में हमें एक सौफ को देखते हैं जहां का सौफ कीपर सभी को खिलोने पर पानी डाल कर दिखा रहा होता है जहां सौफ कीपर के पानी डालने की वज़े से सभी खिलोने का कलर चेंज हो जा रहा था ये देखकर सभी बहुत खुज होते हैं लेकिन वो नेथन के उपर पानी नहीं डालता है ये देखकर एक लड़की उससे पूचती है कि क्या इस पर पाने डालने से इसका भी color change हो जाएगा और वो उस पर पाने डालने ही वाले होती है कि तभी सौपकी पर उसे रोक देता है और उससे नेथन को लेकर दूर रख देता है और कहता है कि इसे touch मत करो ये बहुत मुल्यवान है ये उस मास्टर के द्वारा बनाया गया लाश्ट खिलोना था बेसक ये अपना कलर चेहीं नहीं कर सकता है और उन्हें समझ नहीं आ रहा कि आखिर ऐसा क्यूं होता है और इस वज़ा से वो इसे बेच भी नहीं सकते इसके बाद हम रात का समय देखत है और जब बाकी के खिलोने निथन से उसके पावर के बारे में पूछते हैं तो वो बाते बनाने लगता है इसके बाद ये लोग खूब मस्ती करते हैं और इसी दोरान एक बार निथन पीछे से आकर सब को डरा दिता है जिससे सभी लोग उस पर बहुत गुस्सा करते हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं यहाँ पर निथन कहीं न कहीं अपने कलर ना चेंज कर पाने की वज़ह से बहुत दुखी होता है और वो खिड़की पर आकर बैट जाता है जहाँ पर उसका फ्रेंड रेड पिगी भी आता है और वो निथन को समझाता है कि कलर ना चेंज कर रहता है उस सफेद बॉल को देखकर सब डर जाते हैं लेकिन अगले ही पल उन्हें पता चलता है कि वो सफेद बॉल कोई बॉल नहीं बलकि एक रोबोट है इसके बाद वो रोबोट उन्हें बताती है कि वो फ्यूचर से आई है इसके बाद नेथन उस रोबोट की परिच्छ पूरा विस्वास हो जाता है कि वो रोबोट सच मुछ फ्यूचर से आई है इसके बाद वो उस रोबोट से अपने कलर ना चेंज कर पाने की वज़ा पूचता है लेकिन वो इस सवाल का जवाब नहीं देपाती है और वो नेथन को बताती है कि साध इसका जवाब फ्यूचर म की मदद से रोबोट भाविस से यहां आई थी वो किसी तरह इंसानों की नजर से बचते हुए बड़ी मुश्किल से आगे बढ़ रहे होते हैं वहीं दूसरी तरफ हम रेड पिगी को देखते हैं जो एक साइंस की किताब को अपने पीट फर बांद कर नेथन की तरफ निकल जाते हैं जहां पर रोबोट के हिसाब से वो वार्मोल था जिसकी मदद से वो भविस से यहां आया था लेकिन वहां पर कुछ भी वाइसा नहीं होता है और वो तोनों फ्यूचर में जाने के चकर में गिरते हुए एक घर में आ जाते हैं जहां पर धेर सारे पालतु जानव उसके पास हर सवालों का जवाब होता है इसके बाद वो नेथन को एक मैप दिखाता है और बताता है कि 3W मैन तक पहुँचने के लिए उसे अंडर वर्ल्ड के अंधेरे रास्तों से होकर जाना पड़ेगा और उन अंधेरे रास्तों में इविल फ्लैस नाम का एक सैतान रहता है जिनसे उन्हें बच कर आगे बढ़ना होगा वरना अगर उसकी नजर उन पे पड़ गई तो या तो वो उन्हें बंदी बना लेगा या फिर जान से मार देगा इसके बाद नेथन रोबोट के साथ 3W मैन की तलास में निकल पड़ता है अब ये दोनों इनसानों की नजर स बचते हुए गटर में आ जाते हैं और गटर के रास्ते आगे बढ़ने लगते हैं आगे बढ़ने के दोरान एक बार नेथन रोबोट को यूँ ही अस्पिन करने को बोलता है और वो ये देखकर हैरान हो जाता है कि वो रोबोट सच में अस्पिन करने लगती है इसके बाद मर्जी के हिसाब से उसे इस्तमाल कर सकता है तभी हम वहाँ एक चुहे को देखते हैं जो एक छोटे से गिफ्ट को लेकर जा रहा होता है अब जब नेथन रोबोट के साथ कुछ आगे बढ़ता है कि तभी उसे नीचे वो गिफ्ट पड़ा दिखाई दिता है जो वो चुहा लेकर जा रहा था नेथन उस गिफ्ट को उठा लेता है और वो उसे एक गिफ्ट के तौर पे उस रोबोट को दे देता है और वो रोबोट उसे लेकर बहुत खुस होती है और उसका सिस्टम नेथन को एक फ्रेंड के तोर पे एकसेप्ट कर लेता है अब जब वो लोग आगे बढ़ रहे होते हैं कि तभी उन्हें महसूस होता है कि कोई भारी चीज उनकी तरफ तेजी से बढ़ रही है और अगले ही पली ये देखते हैं कि पानी की एक बहुत बड़ी लहर इनकी तरफ तेजी से बढ़ रही है ये देखकर नेथन एक लटकती हुई सीडी पर चड़ जाता है और वो रोबोट भी अपनी जान बचा कर भाग रही होती है कि तभी उसके हाथ से नेथन दोरा दिया गया गिफ्ट छूट कर नीचे गिर जाता है और वोबोट अपनी जान की परवा किये बिना उस गिफ्ट को उठाने जाती है इसके बाद ये लोग किसी तरह बहुत मुस्किल से अपनी जान बचा पाते है इसके बाद नेथन उस रोबोट से पूचता है कि तुमने अपनी जान की बाजी लगा कर उस बेकार से गिफ्ट को क्यों उठाया इस पर रोबोट बताती है क्योंकि वो उसका दोस्त है यहाँ पर हमें पता चलता है कि रोबोट नेथन को अपना कितना बड़ा फ्रेंड मानती है इसके बाद हम उसी रेड पिगी को देखते हैं जो अब भी अपनी पीट पर बुक लेकर आगे बढ़ने की कोसिस कर रहा होता है और जब वो एक गटर के पास पहुँचता है तो वो उसकी गहराई और अंधेरे को देखकर उसे वर्म होल समझने लगता है इसके बाद हम रोबोट और नेथन को देखते हैं जिने गटर में दो चूहे मिलते हैं जो इन दोनों को डरानी की कोसिस करते हैं इन में से एक पतले चूहे का नाम सिकी और मोटे चूहे का नाम गीकी होता है और जब उन्हें पता चलता है कि ये दोनों 3W मैन को ढूंड रहे हैं तो वो उनसे कहते हैं कि उन्हें पता है कि 3W मैन कहा रहता है और वो इन दोनों को अपने साथ ले जाते हैं इसके बाद वो दोनों इन्हें बेवकूब बनाकर अपने बॉस के पास ले जाते हैं जहांपर बहुत से चूहे होते हैं जो एक बहतर लाइफ जी रहे होते हैं ये सब देखकर नितन पूरी तरह से हैरान हो जाता है इसके बाद ये दोनों चूहों के बॉस के पास जाते हैं जहांपर बहुत सी कीमती और एतिहासिक चीजे रखी होती है। और जब ये दोनों चुहों के बॉस को देखते हैं तो पूरी तरह से डर जाते हैं क्यूंकि ये कोई और नहीं बलकि evil flash होता है। जो खिलोनों को या तो मार देता है या तो कैद कर लेता है क्यूंकि उसे खुबसूरत चीजों को collect करने का बहुत सौक होता है। इसके बाद flash robot को कहता है कि तुम हो एक brand new robot ये सुनकर robot उससे पुझती है कि क्या तुम मुझे जानते हो। इस पर flash बोलता है कि हाँ वो उसे जानता है। इसके बाद हम flashback का scene देखते हैं जहाँ पर सिखी और गिकी एक lab में चूरी करने जा रहे होते हैं जहाँ पर एक वैग्यानिक अपने assistant की मदद से उस सफेद robot को बना रहा होता है और वहीं पर सिखी और गिकी की गलती की जासे रोबोट बाहर नहीं जा पाती और वैग्यानिक उसे पकड़ लेते हैं लेकिन तभी उनका guard गलती से दर्वाज़ा खोल देता है जिससे robot वहां से निकल जाती है और वैग्यानिक उससे पकड़ नहीं पाते हैं ये देखकर वैग्यानिक का assistant guard को उसकी नौकरी से निक क्योंकि तुम्हारे पैर पे एक signature है और तुम एक duplicate खिलोने हो ये सुनकर रोबोट कहती है कि नहीं तुम जूटे हो नेथन डूबलिकेट नहीं बलकि original है क्योंकि signature हमें सा original चीजों पर होता है ये सुनकर फ्लैस अपने सबसे खुबसूरत collection को उनके सामने पेस करता है जो फ्लैस नेथन को माने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन तभी वो रोबोट नेथन और मे को उठा कर वहां से भागने लगता है फ्लैस और उसके बाकी के चुहे उन्हें रोखने की पूरी कोसिस करते हैं लेकिन वो ऐसा करने में असफल रहते हैं और एक ऐसा समय आता है फ्लैस के लोग कैद कर लेते हैं और नेथन गटर के गहरे पानी में गिर जाता है इसके बाद रोबोट और फ्लैस के बीच में एक खतरनाक फाइट होती है जिसमें रोबोट फ्लैस को बहुत बुरी तरह मारती है ये देखकर फ्लैस हार मान लेता है और उस रोबोट को पानी के अंदर डूपता चला जा रहा होता है। से अलग करके रोबोट के पास आ जाता है और वो उस रोबोट को वोईस कमांड देता है और देखते ही देखते वहाँ पर धेर सारे रोबोट आ जाते हैं जो AI कमांड को फॉलो कर रहे होते हैं लेकिन रोबोट को ये सब पसंद नहीं आता है और वो वहाँ से निकल जाती है इसके बाद हम रेड पिगी को देखते हैं जिसे सिकी और गिकी की ड्नैप कर लेते हैं। उधर नेथन अभी भी पानी के अंदर फसा होता है कि तभी वहाँ पर एक चमकीली मचली आती है। लेकिन अगले ही पल वो मचली वहाँ फस जाती है जिसे नेथन आजाद कर देता है। इसके बाद वो मचली वहाँ से चली जाती है और अपनी तरह धेर सारी मचलीयों को लेकर वहाँ आती है। इसके बाद वो मचलिया नीथन को अपने ऊपर बिठा कर उसे वहाँ से बाहर निकालने के लिए निकल पड़ती है दूसरी तरफ हम रेड पिगी को देखते हैं जो फ्लैस के सामने खड़ा होता है फ्लैस पिगी को टॉचर करके उससे पूचता है कि बताओ रोबोट कहां पर है लेकिन पिगी उससे कुछ नहीं बता पाता है क्योंकि उसे खुद नहीं पता होता है कि रोबोट कहां पर है ये सुनकर फ्लैस पूरी तरह से फ्रस्टेट हो जाता है दूसरी तरफ हम नीथन को देखते हैं जो मचलियों की मदद से पानी के बाहर निकल जाता है लेकिन तभी एक बड़ा सा चुहा नीथन पर हमला कर देता है और नीथन वहाँ एक गहरी खाई में गिनने लगता है लेकिन तभी वहाँ पर वह रोबोट आकर उसे बचा लेती है उसके بعد रोबोट और उस चुहे में फाइट होना सुरू हो जाती है लेकिन बहुत जल्दी वह चुहा हार मान लेता है और वहाँ से भाग जाता है इसके बाद नेथन रोबोट को अपने साथ चलने और फ्लैस से लड़ने को कहता है लेकिन रोबोट मना कर देती है क्योंकि वो जान गई होती है कि अगर वो फ्लैस से लड़ने जाएगी तो फ्लैस बॉइस कमांड देकर उसे अपने कंट्रोल में कर लेगा इसके बाद ये दोनों 3W मैन की तलास में निकल जाते हैं और लगतार रास्ते में पढ़ने वाली बादाओं को पार करते हुए आगे बढ़ रहे होते हैं तभी इन्हें कुछ ट्वाइज दिखाई देते हैं जो 3W मैन की तरफ जा रहे होते हैं दरसल आज 3W मैन का बर्डे होता है और आज वो किसी एक के सवालों का जवाब देगा इसलिए सभी अपने सवालों को लेकर 3W मैन के पास जा रहे होते हैं नेथन और रोबोट भी उनी के साथ निकल पड़ते हैं और उस जगह पे पहुंचते हैं जहां पर 3W मैन रहता है वहाँ पर मेड़कों की एक टोली होती है जो कहता है कि एक बार में एक ही अंदर जा सकता है इसके बाद एक बड़ी सी छिपकली अंदर जाती है लेकिन अगले ही पल वो बुरी तरह से मारखा कर वापस आती है इसके बाद जितने भी लोग अंदर जाते हैं मारखा कर वापस आते हैं इसके बाद रोबोट अंदर जाती है और बहुत समय बीतने के बाद भी वो वापस नहीं आती है ये देखकर नेथन दौरता हुआ अंदर जाता है और वो देखता है कि वहाँ पर बहुत से मेड़क होते हैं जिन्होंने रोबोट को जकर कर रखा होता है ये देखकर नेथन अपनी जान पर खेल कर उन मेड़कों से लड़ने लगता है और बहुत मुश्किल से किसी तरह उस रोबोट को उन मेड़कों से आजाद कराता है इसके बाद वो दोनों 3W मैन के पास पहुँचते हैं लेकिन यहाँ पर कोई इंसान या जानवर नहीं बलकि एक कंप्यूटर होता है जिस पर टाइप करके लोग अपने सवालों का जवाब जानते हैं अब जब नीथन अपने सवालों को टाइप करी रहा होता है कि तभी वहाँ पर सिकी और गीकी अपना खौफ दिखाने के लिए वहाँ की एक बिल्ली को बता देते हैं कि वो फ्लैस के आदमी है फ्लैस का नाम सुनते ही वहाँ पर भगदर मत जाती है और सारे ट्वाइस यदर उदर भागने लगते हैं और इसी भागम भाग में पूल तूट जाता है और वो रोबोट एक बड़ी सी चीज पर आकर गिरती है जिससे वो आफ हो जाती है तभी कमरे का दर्वाजा खुलता है और यहाँ पर वही गाड आता है जिसके दर्वाजा खुलने की वज़े से वो रोबोट लैब से भागी होती है दरसल यह जगा उस गाड का कमरा होता है जिसे सब 3W मैन कह रहते हैं वो उसका कम्प्यूटर होता है इसके बाद वो रोबोट को उठा कर वहाँ से ले जाता है और वो उसे ठीक करने की कोसिस करता है लेकिन तभी उसका कूरियर वहाँ आ जाता है और वो अपनी डिलिवरी लेने बाहर चला जाता है इसी मौके का फाइदा उठाकर नेथन रोबोट को लेकर वहाँ से निकल जाता है और जब वो रोबोट के पास दुखी होकर बैठा होता है कि तभी कुछ बच्चे गलती से वहाँ पर मौझूद बड़े से जूले को अस्टार्ट कर देते हैं और जब ये सब डियक्टिवेट पड़ी रोबोट की आँखों में पड़ती है तो वो एक्टिवेट हो जाती है क्योंकि नेथन ने जो वो गिफ्ट रोबोट को दिया होता है उसमें भी एक जूला होता है जिससे वो रोबोट इमोशनली जूरी होती है रोबोट को एक्टिवेट देखकर नेथन बहुत खुस होता है इसके बाद नेथन रोबोट को आफ करके उस गाड के रूम में रख देता है और वहाँ से फ्लैस से अपने साथियों को छुडाने के लिए निकल पड़ता है क्योंकि वो नहीं चाता था कि उसकी वज़ा से एक बार फिर से उस रोबोट की जान खत्रे में पड़े इसके बाद नेथन सीधी उन चमकीली मचलियों के पास पहुँच जाता है और वो उनके साथ मिलकर फ्लैस के उपर हमला कर देता है सबसे पहले वो गटर का पूरा पानी खोल देते हैं जिससे फ्लैस का पूरा समराज्ज पानी में डूबने लगता है इसके बाद नेथन मे और अपने बाकी के दोस्तों को पिंजडे से आजाद कर देता है और उन्हें लेकर वहां से निकल जाता है लेकिन इससे पहले कि वो मे को लेकर वहां से निकल पाता वहां का वाटर लेवल कम हो जाता है और वो पानी के एक भवर में फस जाते हैं और वो उसमें डूबने ही वाले होते हैं कि तब ही वहां पर वो रोबोट आ जाती है जो नेथन और मे को बचा कर वहां से ले जाती है फ्लैस के चंगुल से आजाद होकर नेथन के दोस्त बहुत खुस होते हैं इसके बाद नेथन मे और रोबोट के साथ मास्टर के घर पे आ जाता है और जब वो मास्टर के खिलोने बनाने की भटी में से होते हुए अंदर जाही रहे होते हैं कि तब ही वहाँ पर फ्लैस आ जाता है फ्लैस को देखकर रोबोट उसे मानने के लिए आगे बढ़ती है लेकिन फ्लैस रोबोट को वाइस कमांड देकर अपने कंट्रोल में कर लेता है और वो उस रोबोट से ही नेथन और में पर हामला करवाने लगता है और एक ऐसा समय भी आता है जब रोबोट नेथन और में को मानने वाली होती है कि तभी उसके अंदर रखा वो गिफ्ट जो नेथन ने रोबोट को दिया था वो रोबोट के अंदर से निकल कर बाहर आ जाता है और जब रोबोट की नजर उस गिफ्ट पर पढ़ती है तो उसके अंदर बदला होना सुरू हो जाता है और देखते ही देखते वो voice command से खुद को आजाद कर लेती है इसके बाद वो voice command की प्रोसेस करने वाली चिप को तोड़ देती है और उसके बाद वो flash को बुरी तरह से मारती है रोबोट को flash के control से बाहर देखकर नेथन बहुत खुस होता है कि तभी flash भट्टी में कोईले की चैन को खीच देता है जिससे देखते ही देखते भट्टी में धेर सारा कोईले आने लगता है जिससे देखकर रोबोट नेथन और मे को लेकर वहां से भागने लगती है लेकिन तवी फ्लैस भट्टी की आग वाली बटन को एक्टिवेट कर देता है जिससे वो पूरी भट्टी जलते हुए कोईले से भरने लगता है लेकिन किसी तरह बहुत मुश्किल से रोबोट मे को लेकर भट्टी से बाहर निकल जाती है और निथन भी रोबोट का हाथ पकड़कर बाहर निकलनी ही वाला होता है कि तभी फ्लैस निथन का पैर पकड़कर नीचे खीचने लगता है और निथन को रोबोट और मे की जान को बचाने के लिए रोबोट का हाथ छोड़ना पड़ता है जिससे नेथन और फ्लैस धदखते हुए लावे में गिर जाते हैं और वहाँ पर एक जोरदार ब्लास्ट होता है जिससे रोबोट और मे दूर जाकर गिरती है और अगले सीन में हम देखते हैं कि मास्टर सो कर उठता है जब वो नीचे देखता है तो वहाँ पर में होती है जिसे देखकर वो मास्टर बहुत खुस होता है इसके बाद वो देखते हैं कि उनकी भट्टी का दरवाजा तूटा हुआ है और जब वो अंदर हाट डाल कर देखता है तो वहाँ पर नेथन होता है जो बिल्कुल काला पढ़ गया होता है इसके बाद वो मास्टर नेथन को पोच कर साफ कर देता है और उसके बाद वो एक सफेद चमकता हुआ रियल सेफ लग रहा था ये देखकर वो बहुत खुस होता है क्योंकि फाइनली उसका भी कलर चेंज हो गया था इसके बाद वो दोनों रोबोट के पास जाते है जहां पर वो टूटी पड़ी होती है तभी कुछ बच्चे उसे उठा कर गार्ड के पास लाते है और वो गार्ड उसे बना कर फिर से पहले जैसा कर देता है और जब रोबोट नीथन को देखती है तो वो बहुत खुस होती है और इसी के साथ ये मोवी यहीं पर खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्लीज अगर जाती है और बहुत जाती है